समाज में तरह तरह के लोग होते हैं, समाज में तरह तरह के रीति रिवाज भी होते हैं, लेकिन ये सोच पाना कि मृत शरीर का सूप बनाकर लोग पीते हैं कितना अजीब है। हम सोच भी नहीं सकते, लेकिन लोग ऐसा किया करते हैं। जहां मृत शरीर को अंतिम संस्कार के दिन जलाकर उसके राख से सूप बनाया जाता है और लोग उसे बड़े चाव से पीते भी हैं। कहाँ की ये अजीबोगरीब परंपरा आपको बताते हैं, जहां एक तरफ दुनिया में शादी ब्याह के अलग-अलग रीति रिवाज हर जगह होते हैं, उसी तरीके से अगर किसी की जान चली जाती है तो उसके बाद भी अंतिम संस्कार के लिए अलग-अलग तौर तरीके, अंतिम संस्कार के नियमों को निभाया जाता है। लेकिन कुछ प्रथाएं ऐसी होती हैं जिसे सुनकर ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। सोचिए आपके घर में किसी की जान गई हो और उसकी डे'ड बॉ'डी के साथ आपको पूरी जिंदगी बितानी पड़े तो फिर कैसा लगेगा। इतना ही नहीं बल्कि कई जगहों पर डे'ड बॉ'डी को जलाकर उसके राख से सूप भी बनाया जाता है। इतना ही नहीं बल्कि एक समाज ऐसा भी है जो डे'ड बॉ'डी को जलाने और दफनाने के बजाय डे'ड बॉ'डी पर शराब डालकर वहां डांस किया करता है, उसको सिगरेट पिलाता है। ये सब सुनकर ही अजीब लगता है, तो सोचिए वो लोग ऐसी प्रथा और ऐसी मान्यताओं को कैसे निभाते होंगे। आज हम ऐसे ही अजीबोगरीब अंतिम संस्कार के कुछ अलग-अलग देशों के रीति रिवाज के बारे में आपको हमारे इस खास सेगमेंट में बताएंगे। मगर उसके पहले नमस्कार, आप Janta Junction के खास सेगमेंट अजब गजब देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। दुनिया में ना ही अलग-अलग परंपराओं की कमी है और ना ही धर्म और जाति की कोई कमी है, और यही वजह है कि बात शादी ब्याह की हो या बर्थडे सेलिब्रेशन की हो, यहाँ तक कि अंतिम संस्कार की भी बात हम क्यों ना करें, हर जगह अलग-अलग तरीके से इन चीज़ों को मनाया जाता है। हर एक धर्म जात के लोग, हर एक देश के लोग के लिए अपना एक अलग रीति रिवाज, परंपरा, ये सब कुछ होता है जो कि वो निभाते हुए अपने जीवन में अलग तरीके से आगे बढ़ना पसंद करते हैं। कुछ परंपराओं को सुनने के बाद लगता है कि हमारे भारत में ऐसा क्यों नहीं होता, लेकिन कुछ मान्यताएं ऐसी होती है जिसे जानने के बाद रूह कांप उठती है और फिर हम सोचते हैं जो हमारे देश में होता है वही बेहतर होता है। आज आपको इस सेगमेंट में हम उन्हीं अनसुनी पर-, प्रथाओं के बारे में बताएंगे, परंपराओं से रूबरू करवाएंगे जिसे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। जी हाँ, दक्षिण अमेरिका में एक ऐसी जनजाति पाई जाती है जहां अंतिम संस्कार से जुड़ी काफी अजीबोगरीब परंपरा सालों से चलती आ रही है, जहां मृतक को जलाने के बाद उसके जले शरीर से निकले राख से सूप बनाकर लोग पी जाते हैं और इसे बहुत ज्यादा शुभ भी माना जाता है। दक्षिण अमेरिकी की जनजाति यानोमामी में यह परंपरा निभाई जाती है जो इतनी अजीब है कि इसके बारे में जानकर ही लोगों की रूह कांप उठती है कि आखिर कोई वो मृत शरीर से निकला राख को कैसे सूप बनाकर पी सकता है। लेकिन सालों से लोग ये करते आए हैं और अभी भी कर रहे हैं। यानोमामी जनजाति का ये बेहद ही पुराना रिवाज है, जहां यानम या सिनेमा के नाम से जाने जाने वाले इस ट्राइब में अंतिम संस्कार के लिए मृत शरीर को 30 से 40 दिनों के लिए पत्तों और दूसरी कई चीजों से ढक दिया जाता है।
और 30 या फिर 40 दिन बाद शरीर को निकाला जाता है और बचे हुए शरीर को जला दिया जाता है। शरीर के जलने के बाद जो राख बचती है वहां उससे लोग सूप बनाकर पीते हैं। वहां के लोगों का मानना है कि मृत शरीर की आत्मा को शांति तभी मिलती है जब उसके डे'ड बॉ'डी को उसके रिश्तेदार खाया करते हैं। यही वजह है कि डे'ड बॉ'डी को अगर खा नहीं सकते तो उसका राख जो बचता है उससे लोग सूप बनाकर पी जाते हैं। अगर किसी व्यक्ति की हत्या हुई हो तो उसके शरीर का राख सिर्फ महिलाएं ही खा सकती हैं या फिर पी सकती हैं और उनका अंतिम संस्कार, संस्कार भी अलग तरीके से किया जाता है। जंगल में रहने वाले 200 से 250 गांव के लोग अजीबोगरीब इस परंपरा को कई सालों से मानते आ रहे हैं और आज के आज के इस आधुनिक युग में भी वो इस परंपरा को निभा रहे हैं। दक्षिण मैक्सिको की बात करें तो वहां पर मरने के बाद भी जो डे'ड बॉ'डी होती है उसे लोग अपने परिवार में ही रखा करते हैं। शव को बाहर ले जाकर उसका अंतिम संस्कार वहां नहीं किया जाता है। जान जाने के बाद भी मृतक की आत्मा परिवार वालों के साथ ही रहती है और इसका कारण वहां के लोग अपनी गरीबी को बताते हैं। उनका मानना है कि उनके पास इतने पैसे ही नहीं होते कि वो अपने घर वालों की का जो मौत है उसका अंतिम संस्कार कर सके, यानी कि जिसकी जान गई है उसको अपने पास रखते हैं, उनके पास पैसे नहीं होते हैं अंतिम संस्कार करने के लिए। तो कुछ ऐसे देश हैं जहां मृतक के शरीर का अंतिम संस्कार न करके उसे ऊंचाई से लटका दिया जाता है और लोगों का वहां मानना है कि जब ऊंचाई पर शरीर को लटकाया जाता है तो मृत व्यक्ति की आत्मा सीधे स्वर्ग चली जाती है। यही वजह है कि वहां ऊंची ऊंची चट्टानों से मृतक के शरीर को लटकाया जाता है। तो बताइए कि आपको ऐसी अजीबोगरीब परंपराओं के बारे में पता था? आप ऐसी परंपराओं को लेकर क्या सोचते हैं और क्या आपने कभी ऐसी अजीबोगरीब परंपरा या प्रथा देखी है, निभाई है? कमेंट बॉक्स में बताइए, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहें Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।